जाहिन चाइना ने अमेरिका के B2 बीमान का कॉपी करके खुद का S20 बीमान बना लिया यह एक इस्टील्थ बॉंबर है इस्टील्थ क्या होता है और बॉंबर क्या करते है से स्ट्रेटिजिक बॉंबर होता है यह रडार के पकड़ में नहीं आते हैं अब यह भारत के लिए बहुत बड़ा security concern है क्योंकि यह भारत के पास घुमेगा और रडार में पकड़ में नहीं आएगा लेकिन इसको पकड़ने के लिए ओभर दो होराइजन रडार होता है अब हम यह दोनों की टेक्नालोगी को समझते हैं कि इस सब्सुरा बच्टा कई से है और पकड़ कई से लॉमबर साही से और थोड़ा Seven बहुत जादे ले जाते हैं सजीसा इस की का मतलू होतμε होता है बहुत दूर तक जाते हैं और पर्मनें डाइमेज करके आते हैं जीसेश्ट्रेटीक यह डीए यह राफेल है, यह strategic नहीं है, यह tactical है, इस्ट्रेटिकल है, इस्ट्रेटिकल दूर तक जाते हैं, अब राफेल दूर तक नहीं जा पाएगा, अब यहां से आपको दीजेगा कि France उड़के चल जाओ, सुजरा जाएगे नहीं पाएगा, बीच में रुकेगा, इवन यह France से आय पी था तो दुबई में रुका हुआ था, उसके बाद यह इंडिया में आए, तो यह tactical होते हैं, tactical मतलब कम दूरी पर जाते हैं, लेकिन इनके पास हंतियार बड़े खतानाक होते हैं, शुरुवाती श्ट्राइक यही करते हैं, धड़ाधर दुस्मन के राडार तोड़ दे जरुवात होती है, क्योंकि strategic है, तो हवा में ही इसमें फ्यूल भरा जा सकता है, जैसे मान के चली यह जहा जाते हैं, इसकी उचाई फिक्स कर सकते हैं, यह अपने बता देगे कि भी यह देखो हम 4070 फीट की उचाई पर उड़ रहे हैं, अब यह इसको उसी हिसाफ से कर दे यहां एक उपरेटर बैठा रहता है, वो इसमें रिफील कर देगा, मीड एयर रिफीलिंग के दौरा इसे बहुत लंबे दूर तक उपरेट किया जा सकता है, अमेरिका ने एक बार यहां से उड़ान भरा था, अपने यहां से B2 बंबर से, और यह आया था, सीरिया और यहा इसको टेकनिकल टर्म होते हैं, मिलिटरी के चेतर में, इसका मतलब होता है कि अपने सरीर को छुपा लेना, अब जैसे मान के चलिए, यह देखिए, यह कैमोफलाइच कर रहे है, इसको ऐसे ही स्टिल्थ होता है, हवा में कोई चीज अगर छुप जाती है, तो उसे कहते है यहां इक फोजी खड़ा है देखिए यहां पर भू की नोहएं और यहां पर क्वधी देखियों चला था यहां परिया को बहुत ग्ता काल Beta है और हवा में करते हैं तो उसे इसटिल्थ कहते हैं पूरी तरह से छुप नहीं सकते है ना Stanu हो सोनार हो यह आपना रास्ता कैसे पकड़ते हैं परावर्तन के दोरा यह वेब चोड़ते हैं अट्यकाfund की लोटने की घटना को और जो टख्राइब उसको वहां पर परावरतन तो उसी सिधहनत पर ये काम करते है radar, radar signal चोड़ता यहां से, जहां से टक्राता तो यह लोट में तो यह पकड़ लेता तो वो इसमें operator हो तो वो ignore कर देता है तो यह जहाज का size बढ़ा होता है यह तो पक्षी है जैसे यहाँ दिखें यह सब जहाज होंगे समय आप अब यह चोटा सा दिख रहा है यह क्या है पक्षी है तो यह सब इसी का फाइदा उठा लेता है यह पूरी तरह से radar में नहीं छुप पाता है ल यह जहाज है तब तक ही आके बम गीर आ चुका होता है अब यह कैसे अपना figure यानि signature छुपा लेता है radar पर radar फीगर उसको समझे रडार इस तरह से wave छोड़ता है तो यह क्या करता है यह जान जाता है आज करके electronic warfare में कि सब्सक्राइब अगर टकरा के लोट गया तो इस radar को ब वक्षी है तो इसके बाहर इस पर क्या लगा दिया जाता है एक carbon fiber जो होता है और iron ball का paint कर दिया जाता है वह special प्रकार के आता है करोडों के मिलते जहाज के बाहर जब paint कर देता है तो यह क्या करता है 50% wave को सोख लेता है जो आया सोख लिया अब जब सोख लेता है तो radar को लेकिन 50% भी तो बचाओ बड़ा जहाज नहीं दिखेगा छोटा दिखेगा अब क्या किया जाता है इसमें इसका shape इसकी designing इस तरह से बनाई जाती है कि इसमें से radar की जो किरने आई है वो टकरा के दूसरे डारेक्शन में मुर जाईगी वापस जाही नहीं पाईगी इस design से बना जाता है कि इसका इंगन भी उपर रखा गया था कि धूवा उपर से निकल जाए यहाँ पर नीचे रखता है अमोमन जहां जो कर नीचे रहता है या फिर पीछे रहता है इसका complete पीछे नहीं है उपर की ओर है दिख रहा है यहाँ पर क्योंकि radar नीचे से देखता है 18% को सोख लिया carbon fiber और iron ball 38% को यह लिया यानि total कितना परसेंट की रणों को यह लोग लग चोपट कर दिया 80% तो रडार पर कितना दिखेगा 20% तो रडार पर जब दिखता है 20% तो लगता है कि कोई पक्षी है तो confirmation के लिए कि पास आने दो पास आएगा तो उतना ही छोटा दिखेगा उतना ही छोटा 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 लेकिन यहां जब दम पास आजाएगा तब लगेगा नया बबु आई तो जहाज था तब यही गड़बड हो जाता है इस तिल्थ के साथ अब जैसे आप ही समझे ना मान के चली आप दूर्बीन से देख रहे है और आपको लगेगा दूर्बीन की घड़ भी रही हो तो टेकनोलजी यूज किया वैसे अब मान के जली आपको कोई कर रहे है कि सेर आए का तो उसको रोक देना गोली मार देना महां सेर में और आपको लग रहा है आप तो तो यह सेर से न मारना है तो पुता आ रहा है आपको क्या करन पड़ोसी पर करें चुब यह कुता नहीं सेर ही है प्यार के चक्कर में पढ़के इसकी सकल कुत्ते की जैसे हो गई है इसलिए लड़का लोगों को भी कर लाने तो सकलों भीगड़ जाएगा करियरों भीड़ जाएगा किसी भी श्टिल्थ जहाज की जो सबसे बड़ी खर बढ़ाने में बहुत ज्यादे खर्च होते है तो बमों को भी श्टिल्थ रखा जाएगा तो बहुत ज्यादे कॉस्ट आएगा इसलिए इसे अलग से चेमबर बनाके अंदर रखा जाता है जब बम गिराना होता है तो चेमबर खुलता है और बंद हो जाता है तो जब यह तो उस समय तक हलका सा यह रडार में आता है लेकिन फिर कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि रडार में यह आएगा यह गिरते रहेगा यह तो उतना अच्छा से आता नहीं है यह यह बंद हो जाता है अब अमेरिका का ना जैसे यह B2 बंबर है यह खतरनाक श्टिल्थ है अधिया चराएं कि हम पूरे रडार एक सको पकड़ रडी ऐसा नहीं होता है यह बहुत के चाराता है मतलब इसका ना कम आता यह यह जादे ले सकते है अमेरीका वाला बी-टू तो बहुत जादे लेके चला जाता है और यह उसका कॉपी करके S22, S20 जो बनाए है चाहिन है, इसकी छमता उतनी नहीं है, तनीमोनी लेके जाता है, उतना हल्ला करणायत की धेर ले जाता है, वैसे भी यह सब बीटू हो या S22 हो, तीबत के पठार पे दोनों की सांस उखड जाएगा, रिजन क्या है, कि यह सब जो है, कोई भी यह समय 50% करेगा, अब इसा जो है, इतना ले जा रहा ना थे, इसका 50% करेंगे यहाँ पर, इतनी सा ले जाएगे यहाँ पर, लेकिन फिर भी इसका स्टिल्थ है, यह हमारे लिए यह concern है, अब दिखिए, यह स्टिल्थ जो होते हैं सब, यह कार्पेट बंबिंग के लिए कर देते हैं सब, अब चाइना को क्या लगा, उसको लगा कि उसने बना लिया, अपने S-22 बना लिया, अब S-20 बना लिया, अब यह तो रडार में उतना आएगा नहीं, भारत रडार पकड़ते रह जाएंगे, इसको लगा कि यह हमाले वाले एरिया में है, यहाँ पर इसने डिप्ल है कि यह रडार में उतना नहीं आता है, लेकिन इसको पकड़ने के लिए over the horizon radar बनाए जाता है, यह फाइदा किस चीज का उठाता है, दो चीजों का, एक पहाड का, अगर कोई जहाच पहाड के उस साइड रहेगा, और रडार इस साइड रहेगा, तो पहाड रोग देगा, रडार में नहीं आएगा, दूसरा प्रिथवी के horizon, horizon मतलो होता है ऐसे घुमाओ, अब जब geography आदमी पढ़ाता है, तब बताते हैं यह प्रिथवी की आकिरती geode होती है, geode, जो गोल नहीं है, आलू कीचे तरह धशकल पशकल है, लेकिन अन्य topic रहता है तो आदमी normally बोल दे जीजे देखिए, यह जो रडार है, यह इस जहाज को पकड़ लेगा, क्योंकि यह इसके range में आ रहा है, यह जहाज तो पकड़ा जाएगा यहाँ पर, लेकिन यह जहाज को देखिए, यह नीचे की और है, अब यह दो चीजों से बढ़ जाएगा, एक प्रिथवी के horizon से ब दूसरा आएगा तब तो यह दो के चला जाएगा, यही फाइदा उठाते हैं सब, मतलब जो भी स्टिल्थ जहाज होते हैं, किसी किसी पोजिशन पर, तो ओफर दो horizon radar इसी का solution होता है, यह क्या करता है, यह direct प्रिथवी को, यह जैसे प्रिथवी है यहाँ पर, अब यहाँ वेब को अंतरिक्ष में भेजते हैं, उसके बाद लॉट में देते हैं उसको, यही प्रियोक किया जाता है, इसका क्या है, सिंपल सा, हम लोग रहते हैं, हमारे उपर हवाईउ मंडल की परते हैं, हम जिस एट्मॉस्वीर में रहते हैं, उसका पहला लेयर होता है, ट्रोपो स्ट्रेटोस्पेर, मीजोस्पेर, आइनोस्पेर, एक्सोस्पेर, तो आइनोस्पेर में कास्मिक रेस पाई जाती है, बहुत खतरनाक होती है, यहां पर, यह नीचे से आने वाली वेब को लोटा देती है, अब यहां से कोई वेब को छोड़ियेगा नो तो यह लोटा यह भेज़ेगा वेब को बहुत हाइबीम को भिशता है यहां पर हाइबीम की इंटेंशिटी की वेप को भेज़ेगा टकरा के जबाएगी तो ओर ड्रेडी लो हो यहां पे कुछ हो रहा है, तो सबसे पहले यह high beam को फेकते हैं और वापस इसको ले लेते हैं सब, अब इसमें एक चीज़ देखे, तो यहां से high power का beam फेका गया, यह इस्टेटो, आइनो स्पेर है, जो iron bundle होता है, यहां से टकरागे गया, इन जहाजों से टकराएगा और यहां पे हल्चल होगा, तो इस हल्चल को पकड़ने के लिए, हमाएं पास एक अलग से antenna होना चाहिए, जो signal को पकड़ ले और वो काफी लंबी एरिया में होना चाहिए, अब यह लंबा एरिया में क्यों होना चाहिए समझे, जैसे यहां पर देखे एक पहाड है, और यह दो जहाज है, और यहां पर radar लगा हुआ है, यह transmission के थ्रू भेज रहा है, iron bundle में, high beam को, यह टकराएगा, वापस आएगा, low beam पे, इस low beam प जो बहुत बड़े एरिया को कभर कर सके, और वो इस हलचल को पकड़ लेगा, यह receive करने वाला हलचल को receive करने वाला बहुत sensitive radar चाहिए, आप देखे हलचल कैसे, आप इसको समझे कैसे, जब कभी भी आप नदी के किनारे खड़े रहते हैं, तो आपका ध्यान इधर रहता है, अचानक कोई नदी में अगर कंकड मारा, या नदी में इस तरह से कंपन हुआ, आप फटाक से समझ जाते हैं, सब्सक्रा कुछ हो रहा है यह आप, आप उस चीज को नहीं देखे हैं, कि वहां कोई कंकड मारा या मचली उपर आई है, लेकिन आप इस वेब को देखके पता क कर लेते हैं, यह वेब काफी देर तक रहती है, ऐसे ही वेब हवा में बनती है, बट हम उसे नहीं देख पाते हैं, लेकिन रडार उस वेब को देख लेता है, जिस तरह से पानी में, अब उल्लू को खड़ा कर दीजेगा, नदी की किनारे, तो ससुरह यह वेब को भी नहीं में भेजा, वायन मेले से टकराया, और कोई भी जहाज हावा में आया, इस तरह का हलचल होगा, उसको अबर्दो हराइजन रडार पकड़ लेगा, आपने स्क्रीन पर दिखा देगा, इतना बड़ा हलचल है, तो इतनी बड़ी जहाज होगी, छोटा हलचल मतलब छोटी जह इतना हाई पावर का छोड़ता है जिसका कोई हद नहीं और इसमें मोडूल्स लगाए रहते हैं, इसका पावर का न्यमसन बहुत तगड़ा रहता है, यह नॉर्मली बनाना बहुत मुस्कीले, छोटे रडार में नहीं हो सकते हैं, इसका एरिया बहुत जादे चाहिए होता इसके लिए यहाँ पर, अब यह इतनी उंचे होते हैं, इतनी रहें बादल में घुज गया है, यहाँ पर तो बादल आ गया है, बादल की उपर चले गया है, यह और इससे बचना एकदम मुस्किल हो जाता है, इसमें रिसीवर बहुत तगड़े लगे रहते हैं, हलका भी ह लोलवा ससुर, यह पर नाचने चल गया है, अब उलट जीवा ससुर, तो नहीं, ओभर दा होराइजन रडार, यानि OTH रडार कितना खतरना का आप इससे समझे, कि चाइना ने जो H20 बनाया है, इसका बाप है अमेरिका का B2, B2 बीमान जो है, अमेरिका से उडान भरा, और यह उडान, रूटीन उडान भर के वापस आया, तो फ्रांस को यहाँ पर इसके पता चल गया, कि इसका B2 जाहर उडा है, यहाँ पर, काय को स्टिल्द भया, ओबर दो होराइजन रडार, यहाँ लुकाचीपी के खेल चल रहा है, जाहाद सोचना हमें ही हुजियार है, असले भाग में कर रहा था, तो आस्ट्रेलिया चाइना को कहा कि रहे, सुसुत ने, उधर का है मिसाइल पर इछड कर रहा है, उधर जीव जन्दू को लॉस होगा, वो एरिया में मचलिया जादे होती है, उस एरिया में करो जीधर मचली नहीं, तो चाइना सनग गया कि रह तो आस्ट्रेलिया चाइना को बना लिया है, तो चाइना ने एस ट्वेंटी टू बना लिया है, हाँ ये बात भारत के लिए अच्छी नहीं है, क्योंकि भारत की इंजिन इस मामिले में बहुत पीछे हैं, खास कर के एवियेशन के एरिया में, हम बड़े न जाहाज, डॉन हम बहुत बड़ा हम लोग नहीं बना पाते हैं, और इसकी इंजिनिंग बहुत तेजी से निकल लेगी, लेकिन हम लोग जो गाड़ वाले हैं, देखें, चाइना के पास S-300 मिला है, चाइना रूस ने उसे S-300 दिया है, क्योंकि चाइना MTCR का सदस नहीं है, उसे 300 किलो से जादे मारक चमता की मिसाइल नहीं मिल सकती, तो हम लोग के पास S-400 है, उसकी असली चमता S-400 किलो मेटर है, लेकिन S-400 का जो रडार है, ये रडार 400 किलो मेटर ही देख सकता है, इस से आगे नहीं देख सकता है, अब ये मिसाइलों को उदर महीं तक गाइड कर सकता है, यह इस missile को देदेगा, कि भई तुमको अतना दूर जाना है अब आप अपके इस missile की तो छम्ते नहीं है इमें एतने मसाले भार अल है मन के चलए है पांच रुपी आल है राकेट तनहीं उड़ता है पचीस रुपी आल जाते उड़ता है इसको लग रहा था कि ये ही हिंदूस्तान है ना ही हिंदूस्तान हमेसा जोगाड पे चलता है हम लोग बच्पने से जोगाड शीख लेते हैं बच्पन में क्रिकेट खलते समय गेंद जो होता है बॉल अगर नाली में चला गया तो अपवित्र हो जाता था तो उसको निकाल के तीन बार पटक देते थे, कहते थे, तीन बार पटक देना, अब सुध्ध हो गया, इसको पते नहीं समझता है, यहीं इंजिनियर जा दे, इसको इंजिनियर का समझ में, हम लोग कहा है, दुनिया में सबसे पहले, जब वाई-फाई, ब्लुटूथ नहीं था ना, तभी हम लो सबसे टेक्ञोजी समझता हक, व भी सबसे हीनल समझता है, पिसाब नहीं करेगा तो का ममी पापा फिसाब पर हुआ करेंगा हूँ तु स स चलता है चाइना ने कुछ कर दिया, अमेरिका ने कुछ कर दिया, पाकिस्तान ने कुछ किया, अब हम उसको जोगाड के इंसाब से उसे काउंटर करने पर लगते हैं, तो ये भी ठीक नहीं है, अब हमें अपने पूराने ट्रेक रेकॉर्ड को बदलना चाहिए, तो I hope आपको strategic bomber ये सब समझ में आ गया, और horizon radar भी समझ में आ गया, मिलेंगे next class में, जहिन